Hello everyone, once again welcome to our channel Indus Ranger. और आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ फिर से एरर्स। जो मेरी वीडियो को फॉलो कर रहे होंगे उन्होंने अक्सर पाया होगा कि जैसे मैंने नाउन कराया, सिंटेक्स कराया, सब में एरर्स करा रहे हैं, तो आज भी नाउन के नेक्स्ट वाला चैप्टर होता है pronoun, ठीक है, तो उसी की एरर्स हम लोग करेंगे। आप क्या करेंगे कि इसको वीडियो को पोस्ट करके पहले 10 सेंटेंसेस जितने भी हैं ये आप अपनी कॉपी में नोट करिए, ठीक है। फिर उसके बाद एक एक सेंटेंस हम लोग लेकर के चलेंगे। एक सेंटेंस को पहले आप देखिए, इसमें pronoun की एरर है, सेंटेंस में फाइंड करिए कि pronoun कहाँ है और उसमें क्या एरर है, क्या वो होना चाहिए, क्या वो नहीं होना चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद मेरे वीडियो को फॉलो करें कि वहाँ पे कहाँ एरर है, ठीक है। तो फर्स्ट सेंटेंस देखते हैं, the board of directors want all possible facilities and allowances for itself. आपको ये pronoun की एरर तो फाइंड करनी है, ये भी देखना है। इस तरीके से करिए कि नाउन के अकॉर्डिंग क्या वर्ब लगी है। अब जैसे यहाँ पे मैंने लिखा the board of directors, यहाँ पे क्या है, ये प्लूरल है आपका, जो आपका ये नाउन है वो प्लूरल है, तो आगे भी आपकी वर्ब भी प्लूरल होनी चाहिए। तो यहाँ पे वांट मैंने लिखा है, अगर यहाँ पे वांट्स हो जाता तो गलत हो जाता क्योंकि यहाँ पे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है। अगर यहाँ पे होता the board of director तो वहाँ पे आगे हो जाता वांट्स, ठीक है। तो ये दोनों ठीक है। All possible facilities, board of director क्या चाह रहे हैं, जितनी भी पॉसिबल फैसिलिटीज है उनको मिले, अलाउंसेज मिले फॉर इटसेल्फ। अब यहाँ पे पूरे सेंटेंस में आप देखिए कहाँ पे आपका pronoun है, pronoun है ये इटसेल्फ। अब ये इटसेल्फ किस लिए यूज हुआ है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के लिए। अब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स क्या है, लिविंग थिंग्स है, ठीक है। तो यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग अगर हम इटसेल्फ लगा रहे हैं, इटसेल्फ किस लिए यूज होता है, नॉन लिविंग थिंग्स के लिए, एनिमल्स के लिए, लेकिन डायरेक्टर्स क्या है, लिविंग थिंग्स है, इसलिए यहाँ पे इटसेल्फ नहीं होगा, यहाँ पे होगा हिमसेल्फ। अपने लिए मांग रहे हैं ना, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स क्या चाह रहे हैं, अपने लिए चाह रहे हैं, तो यहाँ पे हिमसेल्फ हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे ही आप लोग अपनी फिर से सेकंड में वीडियो पोस्ट करें और उसके बाद अपने तरीके से करें, फिर मेरी वीडियो को फॉलो करें, ठीक है। Next sentence is it will be us who will buy a new house. It कौन सा सब्जेक्टिव केस है हमारा, ये नॉमिनेटिव केस का pronoun है। देखिए एक टेबल मैं आपको लिखा दूंगी, थोड़ा सा यहाँ पे जानिए नॉमिनेटिव केस में कौन कौन से pronoun होते हैं। I, we, you, they, he, she, it, name, ठीक है। ये हमारे नॉमिनेटिव केस के pronoun होते हैं। नॉमिनेटिव केस या फिर हम बोल सकते हैं सब्जेक्टिव केस।
सब्जेक्टिव केस के pronoun होते हैं। तो जब भी हमारा सेंटेंस कोई भी ये नॉमिनेटिव केस या सब्जेक्टिव केस से स्टार्ट होता है तो जिसकी कंपैरिजन आगे वाले pronoun से की जाती है तो वो भी उसी केस का होना चाहिए। आप देखिए यहाँ पे इट क्या है, ये नॉमिनेटिव केस का pronoun है, यहाँ पे आ गया, यहाँ पे इट आ गया, आगे क्या कहा है उन्होंने, अस बोल दिया है। अस तो ऑब्जेक्टिव केस का pronoun है, ठीक है, अस ऑब्जेक्टिव केस का pronoun है और अस का सब्जेक्टिव केस क्या हो जाएगा, वी हो जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे it will be we. देखिए जैसे जनरली हम लोग जो सेंटेंसेस या फिर कोई लैंग्वेज बोलते हैं, जैसे इंग्लिश में हम लोग बोल रहे हैं तो हम लोग क्या कर देते हैं, ऐसे ही जैसे ये सेंटेंस एरर लिखा है ना यही लिख देते हैं, बोल देते हैं it will be us who will buy a new house. ये गलत होता है। ग्रामेटिकली जैसा भी आपका सेंटेंस का फर्स्ट सब्जेक्ट होगा, जैसे यहाँ पे इट है वो नॉमिनेटिव केस का pronoun है, तो आगे भी जो भी आपका सब्जेक्ट है वो नॉमिनेटिव केस का ही pronoun होना चाहिए, ऑब्जेक्टिव या पॉजिटिव केस का नहीं। तो यहाँ पे अस जो है आपका ऑब्जेक्टिव केस का था, इसलिए यहाँ पे हमने वी कर दिया। समझ आया? Next, you and I will be punished. यहाँ पे एक रूल फॉलो हो रहा है, जब भी देखिए ये और ये सेंटेंसेस सेम है, इन दोनों को आप ध्यान से समझिएगा। जब हम कुछ अच्छी गुड थिंग्स, मैं यहाँ लिख दे रही हूँ, गुड थिंग्स की बात करते हैं, कुछ सेंटेंस में अच्छी बात हो रही है, तो हम लोग रूल फॉलो करेंगे second person, third person, then first person, ठीक है। अगर कुछ बैड थिंग्स की बात हो रही है सेंटेंस में, कुछ गलत हो रहा है, तो हम लोग रूल फॉलो करते हैं first, third, then second, ठीक है, ये रूल फॉलो होगा। इसको ध्यान से देखिए। अब यहाँ पे अगर बच्चे कंफ्यूज हैं कि सेकंड पर्सन थर्ड पर्सन में कौन कौन सा आता है, तो चलिए थोड़ा सा मैं बता दूं। सेकंड पर्सन में सिर्फ यू होता है, ठीक है। थर्ड पर्सन में आपके होते हैं he, she, it, they, he, she, it and they, और किसी का नेम। और फर्स्ट पर्सन में आपका होगा आई एंड we, बस, ठीक है। तो आप ये देखिए, पहला सेंटेंस कुछ बैड थिंग्स की बात कर रहा है, you and I will be punished, मैं और तुम, तुम और मैं यहाँ पे दिया है will be punished, punish किए गए, ठीक है। तो यहाँ पे जब बैड की बात हो रही है तो पहले हम अपने आप को पहले रखेंगे, then second person को पहले बाद में रखेंगे, ठीक है। मतलब कुछ भी गलती हुई तो पहले हम अपने आप को रखते हैं। क्या रूल फॉलो होगा, फर्स्ट, थर्ड, सेकंड। अब यहाँ पे थर्ड पर्सन तो है नहीं, इसलिए सेकंड पर्सन को ही लेंगे। तो इस वाले सेंटेंस का रूल हो जाएगा I and you will be punished. Done. Next sentence इसके अपोजिट है, इसमें कह रहा है I and my wife were declared the best couple at the party. ये कुछ अच्छी बात हो रही है, ठीक है, अच्छी बात हो रही है। तो मैंने क्या बताया था, गुड थिंग्स में पहले दूसरे वाले को रखते हैं, तो my wife पहले आ जाएगा और आई बाद में आ जाएगा, ठीक है। पहले ये जो गुड थिंग्स है इसमें पहले सेकंड पर्सन को रखना है, then third person को रखना है, then last में फर्स्ट पर्सन। अब यहाँ पे दो ही सब्जेक्ट हैं तो पहले my wife को रखेंगे, then I को रखेंगे। इसमें ये इसी के जस्ट अपोजिट हो जाएगा, ठीक है। अब ये जो फिफ्थ सेंटेंस है ये एकदम कॉमन सेंटेंस है, ना तो इसमें गुड थिंग्स की बात हो रही है ना बैड थिंग्स की बात हो रही है, लेकिन इसका रूल फॉलो होगा इसी के अकॉर्डिंग, सेकेंड वाले के अकॉर्डिंग। ये मैंने इसके साथ इसलिए लिखा है ताकि बच्चे कंफ्यूज ना हो कि इसमें गुड हो गया, इसमें बैड हो गया, इसमें क्या हो रहा है, समझ नहीं आता है कि क्या करें। तो ध्यान से देखिए, me and my wife were at home last night. अब इसमें कोई गुड और बैड की बात नहीं हो रही है, तो आपने सेकंड वाले रूल के अकॉर्डिंग फॉलो करना है। जब आप, पहली बात तो कभी भी आपका ये जो है ऑब्जेक्टिव केस, इससे सेंटेंस स्टार्ट होता ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे मी की जगह क्या हो जाएगा, आई, मी नहीं होगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे इट के अकॉर्डिंग आपका नॉमिनेटिव केस we हो गया था, यहाँ पे कभी भी ऑब्जेक्टिव केस से आपका जो सेंटेंस है वो स्टार्ट होता ही नहीं है। तो मी की जगह क्या हो जाएगा, I and my wife were at home last night. Done. Next, you and I have done my best in the examination. Sentence को अगर हम हिंदी में करें तो कह रहा है तुम और मैं मेरा बेस्ट करेंगे। तो जब हम दो पर्सन की बात कर रहे हैं तो हम उसका pronoun भी प्लूरल ही करते हैं, तुम और मैं हमारा अच्छा करेंगे, ये नहीं है कि तुम और मैं मेरा अच्छा करेंगे। तो यहाँ पे you and I अगर आपका सेंटेंस है, have done my नहीं होगा, आर बेस्ट होगा, क्योंकि आपके दो सब्जेक्ट हो गए हैं और उसके अकॉर्डिंग नाउन क्या, pronoun क्या होगा आपका, प्लूरल हो जाएगा। तो you and I have done our best in the examination. Done. Next, she hates everybody and everything who reminds of her mistake. वो हर उस चीज़ से, हर उस पर्सन से नफरत करती है जो उसको उसकी गलतियां बताता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए, अगर सेंटेंस सिर्फ इतना होता एवरीबडी, ठीक है, तो एवरीबडी के अकॉर्डिंग यहाँ पे हु ठीक था। सेंटेंस सिर्फ अगर एवरीथिंग होता तो यहाँ पे विच हो गया होता, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे एवरीबडी भी है, एवरीथिंग भी है, तो अब क्या करें, इसको ध्यान से समझिए। अगर सेंटेंस सिर्फ एवरीबडी है, ऐसे होता she hates everybody who reminds of her mistake, तो वहाँ पे हु ठीक था, एवरीबडी के लिए हु, ठीक है। लेकिन अगर सेंटेंस में एवरीथिंग ही होता है, ऐसे she hates everything who reminds of her mistake, तब वहाँ पे विच हो जाता। लेकिन अब सेंटेंस में मैंने दोनों डाल दिया है, she hates everybody and everything who reminds of her mistake, तब उस केस में क्या करें, तो इस केस में हम लोग ना तो हु करते हैं ना विच करते हैं, सेंटेंस में आता है दैट. इसको यहाँ पे नोट कर लीजिए। तो आपका हु के रिप्लेस पे हो जाएगा that reminds of her mistakes. Done. Next, none of these two principals has been looking after his college well. कभी भी जब दो सब्जेक्ट की बात हो ऐसे these two principles, तो उसके साथ कभी भी नन तो होता ही नहीं है। नन एक पर्सन के लिए यूज होगा, ठीक है, दो पर्सन के लिए नहीं यूज होता है। नन ऑफ these नहीं होता है, नन ऑफ these नहीं होगा, यहाँ पे होगा नीदर ऑफ these.
Neither of these two principals, अब देखिए यहाँ पे नीदर के अकॉर्डिंग हैज़ बीन भी ठीक है, क्योंकि नीदर और ईदर और के साथ हमेशा क्या है, वर्ब यूज होती है, सिंगुलर वर्ब यूज होती है। तो neither of these two principals has been looking after, अब यहाँ पे नीदर ऑफ है, ये भी ध्यान दीजिएगा, इसलिए यहाँ पे सिंगुलर वर्ब यूज हुई, वो तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे टू प्रिंसिपल दो सब्जेक्ट दिए तो उसके लिए नन नहीं यूज होता है, नीदर, ना तो वो ना तो वो, ठीक है। He introduced to the chairman as the general secretary of that party. अब इसको वीडियो को पोस्ट करिए और इस सेंटेंस को पढ़िए, इसमें क्या कुछ मिसिंग है किया आप लोग ने। तो इसमें देखिए, आपको अगर मैं इसकी हिंदी करूं तो ऐसे आएगा, उसने चेयरमैन को उस पार्टी का जनरल सेक्रेटरी इंट्रोड्यूस कराया, ठीक है। अगर मैं इस सेंटेंस को अब ऐसे बोलती हूँ, उसने अपने आप को उस पार्टी का जनरल सेक्रेटरी चेयरमैन को इंट्रोड्यूस कराया, तो देखिए ही इंट्रोड्यूस्ड हिमसेल्फ हो जाएगा, उसने अपने आप को ही कराया है इंट्रोड्यूस, किससे, चेयरमैन से, क्या उस पार्टी का जनरल सेक्रेटरी, तो अपने आप को इंट्रोड्यूस कराया, तो यहाँ पे हिमसेल्फ मिसिंग था, ठीक है। ऐसे भी आते हैं सेंटेंसेस, ये नहीं है कि आपको वर्ड ही दिया जाए और वर्ड में ही आपको एरर फाइंड करें, कुछ मिसिंग भी रहता है तो वो आपको अपने से ऐड करना होता है। एग्जाम में आपको करना तो नहीं होगा, लेकिन कहाँ पे मिसिंग है तो आप उसको एरर करेंगे। देखिए मैंने यहाँ पे ऐसे ऐसे करके तो नहीं यहाँ पे एरर्स फाइंड किया कि ए पार्ट में एरर बी पार्ट में एरर, क्योंकि जब हमको पता ही है कि पूरे सेंटेंसेस pronoun की एरर है तो मैंने उसमें ऐसे डिवाइड नहीं किया है, ठीक है। तो pronoun ही फाइंड करना है तो आप बस pronoun निकाल लीजिएगा, ठीक है। जब मिसलेनियस करेंगे तब हम लोग क्या करेंगे, उसको डिवाइड करके एरर्स करेंगे, ठीक है। And the last sentence is there is none who can help you in this crucial moment, ठीक है। तो यहाँ पे जब नन दिया हुआ है, ठीक है, नन हो, ध्यान दीजिएगा, फ्यू हो, the few हो, ऑल हो, the only हो, the only हो, समथिंग हो, एनीथिंग हो, इन वर्ड्स के साथ कभी भी आपका हु नहीं लगता है, यहाँ पे रिप्लेस करेगा दैट। तो ये वर्ड्स भी आप नोट करेंगे, कभी भी नन के साथ हु नहीं होता है, दैट होता है। बाकी जितने भी यहाँ पे मैंने वर्ड्स लिखा है, few, the few, all, the only, something, anything, इनके साथ भी कभी भी हु नहीं फॉलो होगा, इनके साथ हमेशा यूज होगा दैट, ठीक है। तो आपके ये 10 सेंटेंसेस थे pronoun से बेस्ड। तो आपने क्या करना है, कॉपी में नोट करके इनको अच्छे से रूल इन्हीं की साइड में लिखेंगे, क्योंकि आपने देखा होगा कि हर सेंटेंस का एक अलग रूल है। इसकी सेकंड वीडियो pronoun की एरर और भी बहुत सारे रूल्स हैं, तो मैं सेकंड वीडियो में आपके लिए और pronoun की एरर लेकर के आऊँगी। तो तब तक के लिए ऑल the best.